सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार <clears throat> bank ladder पर। तो दोस्तों फटाफट से आ जाइए और जुड़ जाइए सभी लोग, ठीक है। बहुत बढ़िया, क्या बात है, क्या बात है, मजेदार चर्चाएं हो रही हैं गौरव। चलिए ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का session. अपनी कमर कस लेते हैं सभी लोग हैं और यहाँ पर बिंदास तरीके से स्टार्ट करते हैं session को। session बहुत ही लाजवाब रहने वाला है, बहुत ही शानदार रहने वाला है। रोज की तरह हम लोग डिटेल में ज्यादा से ज्यादा Current affairs पढ़ने वाले हैं, तो फटाफट से एक बार लिंक को कॉपी करें और एक बार शेयर करना स्टार्ट कर दें। ओके चलिए, thank you भैया, आप लोग सुबह सुबह इतना प्यार दिखाते हैं, देख के भाई दिल गदगद हो जाता है। ऐप पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं। मेरे ग्यारह बजे क्लास होती है आपकी सिक्स मंथ करंट अफेयर की। रात को वाईफाई स्टडी टू पॉइंट zero पर भी हम लोग की six month current affair class चल रही है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से यूट्यूब चैनल पर, ठीक है। रोज सुबह यहाँ पे क्लास, ये सारी क्लासेस आपको अटेंड करनी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और शाम को छह बजे आप लोग जैसा बताते हो ग्यारह बजे कि ये टॉपिक सर आज हमारा कवर कर दीजिए, वैसा करेंगे। लेकिन आज हमने स्पेशल रखा है शाम को छह बजे कि जितने भी बैंकों के ऐप्स हैं, इनिशिएटिव्स हैं और जितने भी टाई अप्स हैं, मर्जर्स हैं बैंकों से रिलेटेड, वो आज हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे, ठीक है। क्लियर है बात, सब समझ में आ गई? बात समझ में आ गई दोस्तों? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। चलिए तो दोस्तों यहां पर अगर देखा जाए तो पी एस आर टेन हमारा कोड है और P S R ten code से आप यहां पर अपने ऐप को जब इंस्टॉल कर लोगे तो आप एक्सेस करने के लिए कोड आएगा, तो आप वहां पे P S R ten code use करोगे, क्योंकि दोस्तों ये मेरा कोड है और आपको इसी कोड को यूज करना है ताकि कंपनी को पता चल सके कि हाँ भाई ये Piyush Sir के स्टूडेंट्स हैं। चालीस हजार रिकॉर्डेड कंटेंट मिलेंगे मेरे लेक्चर्स के अलावा दोस्तों, यहाँ बीस हजार प्रैक्टिस क्वेश्चन और जितने भी टीचर्स हैं कम से कम सत्तर तो टॉप एजुकेटर अकेले बैंक में हैं। सोचिए बाकी जगह कितने होंगे, एस एस सी का अलग, रेलवे का अलग, नीट का अलग, मतलब हर चीज का, डिफेंस का अलग, बहुत सारे टीचर है। केवल बैंक के लिए आपको सत्तर, मतलब जो भी बेस्ट एजुकेटर होगा इंडिया का उसको अनअकैडमी अपने प्लेटफॉर्म पे लाने की भरसक प्रयास करती है और ले आती है। दोस्तों आप एक से एक बैचेस देख सकते हैं हमारे महारथियों के, और मेरा भी बैच आया हुआ जिसकी क्लास एक बजे होती है, तो प्लस सब्सक्रिप्शन वाले एक बजे वो क्लास देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आस्क डाउट फैसिलिटी, आपको डाउट पूछने के लिए इधर उधर भटकने की कहीं भी जरूरत नहीं है, यहीं पर आप जो है सारे डाउट्स अपने पूछ सकते हैं। एक करोड़ तक के दोस्तों यहाँ पे इनाम है, एक करोड़ तक के आपके इनाम भी हैं यहाँ पर। ओके तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ग्यारह बजे छह बजे मेरी क्लास भी होती है। एक मिनट, तो दोस्तों ये सारी इंफॉर्मेशन मैंने आपको देनी थी। देखिए यहाँ पे जो अभी जो ऑफर में जो एक जो चेंजेस हुआ है कि अभी तक केवल एक हज़ार रैंक वालों को ही एक हज़ार रैंक वालों तक को ही स्कॉलरशिप मिलता था, अब तीन हज़ार रैंक वालों को मिल रहा है। बस आपको कोड यूज करना है पी एस आर टेन, कहीं भी मांगे पी एस आर टेन। छब्बीस सितंबर को ये टेस्ट होगा दोस्तों, सुबह दस बजे संडे को। एंड्रॉयड ऐप से देना है ये टेस्ट। और दोस्तों आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप मिलेगी अप टू हंड्रेड परसेंट, समझ रहे हैं, एंड्रॉयड ऐप से ही देना है। और इस बार तो तीन हजार बच्चों को देने वाले हैं, जबकि हमेशा आपने देखा था पिछले बार पांच सौ लोगों को दिया था, फिर आ, हजार लोगों को दिया, इस बार तीन हजार लोगों को स्कॉलरशिप देने वाले हैं दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न, पहला क्वेश्चन, ठीक है, ओके क्लियर है। भारतीय और किस देश की नौसेना ने समुद्र शक्ति के तीसरे संस्करण में भाग लिया? India and which country navy have participated in the third edition of Samudra Shakti. दोस्तों जैसा कि हम लोग पता है कि गरुड़ शक्ति, समुद्र शक्ति, वरुण शक्ति, जहां शक्ति शब्द यूज हो जाए, शक्ति शब्द यूज हो जाए तो समझ जाओ कि आंसर क्या होगा, इंडोनेशिया होगा, जो दुनिया का सबसे बड़ा आर्किपेलागो है, दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप समूह है। दुनिया में सबसे अधिक मुस्लिम आबादी कहाँ रहती है? यही इंडोनेशिया में रहती है। जकार्ता इसका हेडक्वार्टर है, जहां पे आसियान का मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है दोस्तों। लेकिन वहां पे जकार्ता में आप चले जाएंगे, महाभारत की पात्रों की मूर्तियां हैं, घटोत्कच की, भीम की, कर्ण की, अर्जुन की, कृष्ण जी की, सबकी मूर्तियां लगी हुई हैं। उनकी एयरलाइंस का नाम विष्णु जी के वाहन पे गरुड़ एयरलाइंस। उनके बीस हजार के नोट पर दोस्तों गणेश जी दिखते हैं और जो है दिखते हैं विष्णु जी गरुड़ पर विराजमान। उनकी एम्बेसी में दोस्तों तेरह फीट की सरस्वती जी की मूर्ति है। मतलब उन्होंने धर्म बदला, लेकिन वो अपनी पुरानी चीजों को बड़े संजो के रखे, अपनी संस्कृतियों को। वहां रामायण दोस्तों टीवी पे दिखाई जाती है, रामलीला एक एक महीने होती है। एक ऐसा देश है दोस्तों इंडोनेशिया, जिससे हम लोगों समुद्र शक्ति जो है युद्धाभ्यास कर रहे हैं। बात समझ में आ गई, किससे कर रहे हैं? इंडोनेशिया से। समुद्र शक्ति, गरुड़ शक्ति, ये सारे जो अभ्यास होते हैं वो इंडोनेशिया से होते हैं। ओके, और नाम भी तो देखिए, नाम भी तो इंडिया से मिलता जुलता है। अच्छा दोस्तों, अब मुझे ये समझ में आ रहा है कि ये जो बारिश का वक्त है, इसी समय सारी नेवी एक्सरसाइज होती है क्या? देखिए तो आप जितनी भी एक्सरसाइज हम लोग पढ़ रहे हैं, एक तो हो सकता है कोरोना की वजह से पीछे सेकेंड वेव में बंद रहा हो, और भाई साहब इतनी एक्सरसाइज इतनी एक्सरसाइज इधर हम लोग को पढ़ने को पड़ रही है और आपका एग्जामिनेशन नजदीक है। और आपको लिए देखो अल मुहाद अल हिंदी सऊदी अरब वाला नेवी एक्सरसाइज पहली बार हुआ, यू ए ई के साथ जैद तलवार हुआ, कतर के साथ जो है अल बहर हुआ दोस्तों। ऐसे ही बहुत सारे एक्सरसाइज जो है दोस्तों हम लोग को देखने को मिले हैं। अभी सूर्य किरण हो रहा है आपके उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में नेपाल के साथ। तो इतने ज्यादा एक्सरसाइज हम लोग को इस दो महीने में देखने को मिला। इसी में आपका एग्जाम है तो आपके लिए थोड़ा सी कठिनाई बढ़ गई है, क्योंकि जब एग्जाम नजदीक होता है ना तो आपको थोड़ा सा जगह भी याद रखनी होती है। तो जकार्ता ये लोग पहुंचे हैं कैपिटल में, और सुंडा स्ट्रेट में दोस्तों ये युद्धाभ्यास होगा। भारत की तरफ से I N S Shivalik और वहां से कद, कदमत दोस्तों भारत की तरफ से दो जहाज शिवालिक और कदमत इंडोनेशिया के जकार्ता पहुंच गए। ये भी जगह तो कम से कम आप याद ही रखिए कि जगह तो इंपॉर्टेंट होगा ही होगा, ठीक है, क्लियर है। एस बी आई क्लर्क एक अक्टूबर फर्स्ट शिफ्ट, वाह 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 क्या बात है, विलेज बॉय इंजीनियर, क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो एस बी आई क्लर्क के लिए भी अब हम लोग को कमर कस लेनी है ना। एक अक्टूबर इतना जल्दी, मतलब मैंने कहा था ना ये समय नहीं देते एस बी आई वाले, समय नहीं देते, और हम लोगों की तो एकदम हत्या ही कर देते हैं जी ए वाले टीचरों की। दोस्तों वर्ल्ड अल्जाइमर डे, अल्जाइमर भूलने की बीमारी होती है दोस्तों, ये इक्कीस सितंबर को मनाया जाता है, इक्कीस सितंबर को मनाया जाता है। आज दोस्तों बाईस सितंबर है ना, आज बाईस सितंबर है, तो आज कौन सा डे मनाया जा रहा है? रोज डे मनाया जा रहा है। ये वैलेंटाइन डे वाला रोज डे नहीं है, ये रोज की जो है खेती को बढ़ाने वाला है, ठीक है, क्लियर है। तो ये दोस्तों जो है ना बहुत ही खतरनाक जो है ये जो है कहानी है दोस्तों। रोज डे होता है और उसके बाद अगर हम लोग बात करें दूसरा यहां पर आ, आज राइनो डे भी है। आज कौन सा डे भी है दोस्तों? आज राइनो डे भी है। तो रोज डे भी है और राइनो डे भी है। ये बात आप लोग को क्या करनी होगी, नोट कर लेनी होगी, ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो ये बाईस सितंबर को ये दोनों डे मनाया जाता है। इक्कीस सितंबर को हम लोगों ने क्या मनाया? अल्जाइमर डे मनाया। अल्जाइमर डे इक्कीस सितंबर को मनाया गया है। इस बीमारी के गंभीरता की जो है दर्शाने के लिए इस दिन को मनाया जाता है। The three Khans, The three Khans and the emergence of new India. Three Khans तीनों उन्नीस सौ पैंसठ में पैदा हुए, आमिर खान, शाहरुख खान, सलमान खान। और इन तीनों ने दोस्तों आर्थिक उदारीकरण की इस जो है युग में इन्होंने एक अलग उपलब्धि हासिल की, उसका फायदा उठाया, उसका बेनिफिट उठाया। और ये बुक जो है दोस्तों किसने लिखी है? कावेरी बमजई ने लिखी है। किसने लिखी है दोस्तों? कावेरी बमजई ने लिखी है three Khans, the three Khans and the emergence of new India. Aamir Khan, Shahrukh Khan, Salman Khan, Kaveree Bamzai. ये बुक का कवर है जो आप लोग के सामने उपस्थित है, ठीक है, क्लियर है। चलिए दोस्तों, हाल ही में किसे पद किस पद्मश्री पुरस्कार विजेता खगोल भौतिकीविद का निधन हो गया? दोस्तों Padmashri award winning astrophysicist has passed away recently. तो दोस्तों किनका निधन हुआ है? तो बिल्कुल यहाँ पे तनु पद्मनाभन, तनु पद्मनाभन जो है वो एक तरीके से देखा जाए तो स्पेस के जो है कि साइंटिस्ट कहे जाएंगे, इनका निधन हुआ है। कहा जाएगा कि इन्होंने जो है कि रहस्यों को उद्घाटन किया, बहुत सारे ग्रहों का, बहुत सारे तारों का, बहुत सारे अंतरिक्ष की परतों को खोला है इन्होंने। एम नरसिम्हन जी का भी निधन हुआ था दोस्तों। नरसिम्हन जी आर बी आई के गवर्नर रह चुके हैं। इन्हीं के रिकमेंडेशन पर रीजनल रूरल बैंक आई, security exchange board of India SEBI आई और न्यू प्राइवेट बैंक्स, ये I C I C I bank, H D F C bank nineteen ninety three के बाद जितने भी बैंक्स आए, नरसिम्हन कमेटी को न्यू मॉडर्न बैंकिंग का जनक माना जाता है, बैंकिंग रिफॉर्म्स का। तो इनका भी निधन हुआ है, याद रखिएगा, ये जो है आर बी आई के गवर्नर थे, ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। दोस्तों किस बैंक ने पेटीएम के साथ समझौता किया है या किस बैंक ने पेटीएम के साथ समझौता किया है या पेटीएम ने किसके साथ किया है, दोनों बात एक ही है। क्योंकि अगर हम यहां पे ये लिख दें कि एच डी एफ सी बैंक ने किसके साथ समझौता किया है तो वो भी क्वेश्चन बन सकता है। और आपको एच डी एफ सी बैंक के बारे में इसलिए भी बोल दूं क्योंकि एच डी एफ सी bank ही तो क्रेडिट कार्ड देगा, पेटीएम तो लोन नहीं दे सकता। तो वो अपने क्रेडिट कार्ड सेगमेंट के लिए किससे टाई अप कर रहा है? एच डी एफ सी bank के साथ टाई अप कर रहा है। अभी एच डी एफ सी bank ने ऑनलाइन सारे ट्रांजेक्शन्स के लिए भी पेटीएम के साथ टाई अप किया था। तो पेटीएम अगर आ जाए कि किस बैंक के साथ टाई अप कर रहा है तो हमारा आंसर एक बार एच डी एफ सी bank लग जाएगा, समझ रहे हैं। एच डी एफ सी bank जो है दोस्तों नाइनटीन नाइंटी फोर में आई थी, शशिधर जगदीशन, शशिधर जगदीशन दोस्तों इसके हेड है, शशिधर जगदीशन इनके हेड हैं।
और ईवा चैटबॉट इनका है, ई किसान धन ऐप इनका है, इनका एक अभियान चलाते हैं धोखाधड़ी रोकने के लिए, अपना मुंह बंद रखो। दोस्तों शौर्य किसान गोल्ड कार्ड जो है फार्मर्स, वो फार्मर्स जो आर्मी से रिटायर्ड हुए हैं, सेना के जवानों के लिए शौर्य किसान गोल्ड कार्ड जिसमें दस लाख का इंश्योरेंस मिलता है। नॉर्मल किसान क्रेडिट कार्ड में दो लाख का इंश्योरेंस मिलता है, समझ गए। तो दोस्तों H D F C bank बहुत सारी चीज जैसे कि दुकानदार ओवरड्राफ्ट स्कीम, सलाम दिल से डॉक्टर्स के लिए, टीचर्स के लिए बहुत सारे जो है स्कीम्स लेके आए हैं। H D F C banks की बहुत सारी इनिशिएटिव इस समय चल रही है। अगर केवल एच डी एफ सी की बात की जाए तो इसने वर्ल्ड बैंक की एक संस्था है I F C, International Finance Corporation, उससे ढाई सौ मिलियन का लोन लिया है। कितने का लिया है? ढाई सौ मिलियन का लोन लिया है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? बहुत बढ़िया। दोस्तों ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत की कौन सी रैंकिंग है? What is the rank of India in the global innovation index twenty twenty one? तो दोस्तों ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में जो भारत की रैंकिंग है वो अड़तालीस से छियालीस हो गई है। अड़तालीस से क्या हो गई है मेरे भाई? छियालीस हो गई है। दो हज़ार बीस में अड़तालीस थी, दो हज़ार इक्कीस में छियालीस हो गई है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में। ठीक है, क्लियर है? बहुत बढ़िया। अगर देखा जाए तो इसमें टॉप किसने किया है? स्विट्जरलैंड, स्वीडन, यू एस, यू के और कोरिया, ये टॉप फाइव पे है। स्विट्जरलैंड वन फर्स्ट पोजीशन पर है दोस्तों। ठीक है, चलिए। और दोस्तों एक चीज और है कि ये सेकंड मोस्ट इनोवेटिव कंट्री है among lower middle income countries. Lower middle income countries में ये दूसरी पोजीशन पे है दोस्तों, ऐसे तो फोर्टी सिक्स पोजीशन पे है। अंतरराष्ट्रीय deaf week, international deaf week, अंतरराष्ट्रीय बाधिर सप्ताह कब से कब तक मनाया जा रहा है? तो दोस्तों ये बीस से छब्बीस सितंबर तक मनाया जा रहा है। बाईस टू छब्बीस सितंबर डीफ लोगों के लिए दोस्तों ये वीक मनाया जा रहा है। ओके, अंतरराष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल डे ऑफ पीस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो इंटरनेशनल डे ऑफ पीस भी इक्कीस सितंबर को ही मनाया जाता है, यानी अल्जाइमर दिवस और इंटरनेशनल डे ऑफ पीस ये जो है दोनों इक्कीस सितंबर को मनाया जा रहा है। और रोज डे और राइनो डे दोस्तों ये जो है आज यानी बाईस सितंबर को मनाया जा रहा है। Which state has top the food security index? दोस्तों फूड सिक्योरिटी इंडेक्स में किसने टॉप किया है? तो फूड सिक्योरिटी इंडेक्स में दोस्तों गुजरात ने टॉप किया। किसने टॉप किया है?
गुजरात ने टॉप किया। दोस्तों food safety and standard authority of India इन सब चीजों पे ध्यान देती है कि खाने पीने की चीजों में, एक बार मैगी को बैन कर दिया था पूरे देश भर में क्योंकि उसमें लेड मिल गया था। दोस्तों इसने अभी चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन को ईट राइट सर्टिफिकेट दिया है फाइव स्टार रेटिंग के साथ। चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन को, वहां पे भी खाने पीने की हाइजीन की बहुत ध्यान रखा जाता होगा, वहीं पे दिया जाता होगा। जैसे आनंद विहार को मिल चुका है, सी एस टी को मिल चुका है, छत्रपति शिवाजी टर्मिनस जिसे हम विक्टोरिया टर्मिनस कहते थे, मुंबई सेंट्रल को मिल चुका है दोस्तों। तो इस तरीके से दोस्तों अगर हम लोग बात करें, देखिए यहाँ पे वैभव ने बता दिया, very good. Food safety and standard authority of India की जो चेयरमैन है, चेयरमैन है दोस्तों वो कौन है? रीता तेवटिया, रीता टेवो तेवटिया दोस्तों। और अगर ये चेयरमैन है, ये क्या है? चेयरमैन है, ठीक है। और दोस्तों अगर सी ई ओ की बात की जाए, सी ई ओ कौन है? तो सी ई ओ है दोस्तों अरुण सिंघल, अरुण सिंघल, अरुण सिंघल। और दोस्तों ये जो संस्था है ये सन दो हज़ार ग्यारह में आई, दो हज़ार ग्यारह में आई, और न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है। न्यू दिल्ली इसका क्या है? हेडक्वार्टर है। ओके, क्लियर है, क्लियर है। चलिए, गुजरात, केरल और तमिलनाडु आ, में खाद्य सुरक्षा मानकों के मामले में टॉप पर रहे। गुजरात, केरल और तमिलनाडु, गुजरात, केरल और तमिलनाडु, ठीक है, क्लियर है। चलिए, बहुत अच्छा। स्टील कंपनी गैलेंट ग्रुप ने किस एक्टर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? स्टील की कंपनी है गैलेंट ग्रुप को किसी जो है हार्ड कोर जो है एकदम हैंडसम जो है, जो एकदम मसल मैन है, उन्हीं को बनाया जाएगा। अजय देवगन को बनाया गया। अजय देवगन जी दोस्तों आरोग्य सेतु के भी ब्रांड एम्बेसडर थे। आरोग्य सेतु अगर पूछा जाए ऐप तो बहुत ज्यादा एग्जाम में आने वाला ऐप है आरोग्य सेतु ऐप। दोस्तों दो अप्रैल दो अप्रैल दो हज़ार बीस को ये जो है आया था आरोग्य सेतु। दोस्तों अपना जो बेस्ट दो सौ सीरीज चल रहा है सिक्स मंथ करंट अफेयर का, उससे आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस मिलेंगे। मैं इसीलिए लगातार पढ़ा रहा था, मुझे एस बी आई क्लर्क वालों का पता है कि ये अचानक से एग्जाम करते हैं, मात्र एक हफ्ते का समय देते हैं। बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों अगर हम लोग बात करें आरोग्य सेतु ऐप जो है ये नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने डेवलप किया है। अगर ये क्वेश्चन पूछे आरोग्य सेतु ऐप नेशनल, और कोई भी सरकारी ऐप हो, एक बार अगर पूछे तो एन आई सी अगर ऑप्शन में दिखे टिक मार देना दोस्तों। नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में आया।
और नीता शर्मा इसकी हेड है, न्यू दिल्ली हेडक्वार्टर है। सारे ऐप यही डेवलप कर रहा है सरकारी, ठीक है। अगर मिनिस्ट्री पूछे तो दोस्तों ऐप की मिनिस्ट्री होती है माइटी, माइटी इन यानी कि ministry of electronics and information technology ministry. दोस्तों ये जो माइटी मिनिस्ट्री है, IT ministry है, यही फेसबुक विवाद हो, ट्विटर विवाद हो, सारा सॉल्व करते हैं आपका। सोशल मीडिया से लेके चाइना के ऐप बैंड करने से लेकर के कोई भी पोर्टल की शुरुआत करने से लेकर के सरकारी पोर्टल शुरू हो रहा है, सरकारी ऐप शुरू हो रहा है, सोशल मीडिया, ओ टी टी platform, कुछ भी आ जाए, यही मंत्रालय है दोस्तों जो रविशंकर प्रसाद जी के पास था पटना वाले, अब जो है अश्विनी वैष्णव जी के पास है उड़ीसा वाले। अब अश्विनी वैष्णव जी के पास रेलवे भी है, टेलीकॉम यानी कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री भी है। ओके, क्लियर है। चलिए दोस्तों, किसे रामकृष्ण बजाज मेमोरियल ग्लोबल पुरस्कार प्रदान किया गया? रामकृष्ण बजाज मेमोरियल पुरस्कार किसे दिया गया है दोस्तों? अडानी जी को दिया गया है। अडानी जी को वैसे ही अवार्ड की क्या जरूरत है, सबसे ज्यादा संपत्ति अर्जित कर चुके हैं, दूसरे नंबर पे आ गए हैं, पहले पे अंबानी, दूसरे पे अडानी, तीसरे पे शिव नादर एच सी एल वाले। भाई साहब इनके जो है कक्ष वाले पोर्ट से, पोर्ट भी इनके नाम, एयरपोर्ट भी इनके नाम, छह एयरपोर्ट इनके नाम, मुंबई वाला जो है चौहत्तर परसेंट हिस्सेदारी इनकी है। अडानी जी के नाम से नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में स्टैंड का नाम रख दिया गया। नौ हजार करोड़ का अफीम इनके जो है पोर्ट से मिला है, अफगानिस्तान से आया कि विशाखापट्टनम की जो है कंपनी ने मंगाया था टेलकम पाउडर बोल के, और भाई साहब ये जो है पकड़ा गए हैं, मतलब ये नहीं पकड़ाए हैं, इनका नाम खराब हो रहा है कि इन्हीं के पोर्ट पर ये अफीम आया है, है ना। तो दोस्तों ये सब भी हो रहा है, अब क्या किया जाएगा देश में, आप बताइए। तो अडानी साहब को रामकृष्ण बजाज मेमोरियल ग्लोबल पुरस्कार मिल गया है, ठीक है, क्या बात, बहुत बढ़िया अडानी जी, बहुत बढ़िया। I P L की एक टीम के लिए दो सौ मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए? किसी एक ही टीम में रह गए और दो सौ मैच खेल डाला दोस्तों, उनका नाम है विराट कोहली। क्या नाम है? विराट कोहली। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के कप्तान विराट कोहली ने अपने सुनहरे करियर में एक और रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। कोहली I P L में एक फ्रेंचाइजी के लिए दो सौ मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बन गए। सोमवार को कोलकाता नाइट राइडर के खिलाफ मैदान पर उतरते हुए उन्होंने यह उपलब्धि हासिल की। दोस्तों ये I P L का कौन सा संस्करण है और I P L में कितनी टीमें खेल रही हैं और I P L कहां हो रहा है, ये तीन चीज आप लोगों को दोस्तों पता होनी चाहिए अगर आप एग्जामिनेशन में जा रहे हैं तो, ठीक है।
क्योंकि आप ही I P L ज्यादा देखते हो तो आप ही ये चीज अच्छे से जान भी रहे होगे। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया, समझ गए। चलो, संचार मंत्रालय ने निम्न में से किसकी पांच सौ पंद्रहवीं जयंती पर एक स्मारक डाक टिकट से सम्मानित किया गया? दोस्तों पांच सौ पाँच सौ पंद्रह बर्थ एनिवर्सरी पर पोस्टेज स्टैंप जारी किया गया उनकी जो है उनको याद करते हुए। वो कौन थे दोस्तों? राव जयमाल राठौर। राव जयमाल राठौर हैं क्यों दोस्तों? कौन? केंद्रीय संचार राज्य मंत्री देवू सिंह चौहान ने श्रीनगर में श्रीनगर में जम्मू कश्मीर में राव जयमल राठौर की पांच सौ पंद्रहवीं जयंती पर उनके सम्मान में एक स्मारक डाक टिकट जारी किया है। राव चित्तौड़गढ़ के एक राजपूत योद्धा के सेनापति थे। राठौड़ कौन थे? चित्तौड़गढ़ के एक सेनापति थे। पंद्रह फिफ्टीन सिक्सटी सेवन से सिक्सटी एट में अपनी घेराबंदी के दौरान विशाल मुगल सेना के खिलाफ इन्होंने उग्र प्रतिरोध किया था। समझ गए? तो इसलिए इनको जो है कि इनके सम्मान में जो है डाक टिकट जारी किया गया। दोस्तों यू के यानी यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन, इंग्लैंड के अंतरराष्ट्रीय व्यापार विभाग द्वारा दिया गया ग्लोबल ट्रेड आउटलुक, मतलब ग्लोबल ट्रेड आउटलुक में ग्लोबल ट्रेड आउटलुक में क्या बताया जा रहा है कि ट्रेड किस देश का कैसा रहेगा। भारत के बारे में इन्होंने जो रिपोर्ट दी है, कहीं ना कहीं इसीलिए वो भारत से जो है कि बहुत ज्यादा व्यापार करना चाह रहे हैं कि भारत किस ईयर तक चौथा सबसे बड़ा इंपोर्टर बन जाएगा। यानी कि भारत जो है इंपोर्टर, यानी कि भारत जो है क्रिएट नहीं करेगा, भारत जो है इंपोर्ट करेगा बाहर से। और दोस्तों ये जो है इन्होंने कहा है कि दो हज़ार तीस तक ये चौथा सबसे बड़ा क्या हो जाएगा, इंपोर्टर हो जाएगा। और इसके बाद इन्होंने कहा है कि दो हज़ार पचास तक ये सब चौथा सबसे बड़ा जो है दूसरा सबसे बड़ा आयातक हो जाएगा। यानी कि यहां पे यहां पे ये ऑप्शन सही है, सेकंड, दूसरा सबसे बड़ा ये क्या हो जाएगा दोस्तों, इंपोर्टर हो जाएगा दो हज़ार पचास तक। दो हज़ार तीस तक चौथा, दो हज़ार पचास तक दूसरा सबसे बड़ा इंपोर्टर हो जाएगा कौन, यूनाइटेड किंगडम हो जाएगा मेरे भाई। ठीक है, क्लियर है। ब्रिटेन के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार विभाग द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत दो हज़ार पचास तक दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा आयातक बन सकता है। दो हज़ार पचास तक वैश्विक आयात में पाँच पॉइंट नौ परसेंट हिस्सेदारी के साथ देश चीन अमेरिका के बाद तीसरा सबसे बड़ा आयातक बन जाएगा। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वर्तमान में भारत दो पॉइंट आठ परसेंट हिस्सेदारी के साथ सबसे बड़े आयातक देशों की सूची में आठवें स्थान पर। अभी किस स्थान पे दोस्तों, आठवें स्थान पे। दो हज़ार तीस तक कहां बन जाएगा दोस्तों, ये जो है आ, चौथे स्थान पर दो हज़ार तीस तक हो जाएगा, दो हज़ार पचास तक तीसरे सबसे बड़े स्थान पर हो जाएगा। दो हज़ार तीस तक चौथे और दो हज़ार पचास तक तीसरे। अच्छा, तो दूसरे नहीं होगा दोस्तों, यहां तीसरे होगा, यानी कि यहां पे दोस्तों बी ऑप्शन सही होगा, बी ऑप्शन थर्ड, ठीक है, क्योंकि चीन और अमेरिका के बाद तीसरे पोजीशन पे इन्होंने बताया। तो यहां पे कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? बी ऑप्शन सही होगा, बी। ओके, दो हज़ार पचास तक ये थर्ड होगा, पहले पे चाइना होगा, दूसरे पे अमेरिका होगा, तीसरे पे इंडिया होगा। ये यू के ने कहा है। यू के के जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो है ऋषि सुनक, ऋषि सुनक, और होम सेक्रेटरी है प्रीति पटेल। यू के के जो है प्राइम मिनिस्टर हैं दोस्तों बोरिस जॉनसन। और यू के में ही इस बार का जी सेवन समिट हो रहा है दोस्तों, जिसमें रशिया मेंबर नहीं है, जिसमें मोदी जी को इनवाइट भी किया गया था, मोदी जी को इनवाइट भी किया गया था। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया दोस्तों। हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के ग्लोबल हेल्थ फाइनेंसिंग के एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन दोस्तों सात अप्रैल को जो है स्थापित हुई थी, इसलिए सेवन अप्रैल को हम लोग मनाते हैं वर्ल्ड हेल्थ डे, विश्व स्वास्थ्य दिवस हम लोग मनाते हैं सात अप्रैल को दोस्तों, जिसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है और इसके हेड है Tedros Adhanom Ghebreyesus. World Health Organization W H O foundation के हेड है अनिल सोनी और वहां पे चीफ साइंटिस्ट है सौम्या स्वामीनाथन, सौम्या स्वामीनाथन। तो दोस्तों यहां पर किसे इन्होंने बनाया है? ब्रिटेन के पूर्व प्रधानमंत्री गॉर्डन ब्राउन को दोस्तों इन्होंने ग्लोबल हेल्थ फाइनेंसिंग का एम्बेसडर बनाया दोस्तों। गॉर्डन ब्राउन की क्या उपलब्धियां हैं दोस्तों? तो जब आपको पता है दो हज़ार आठ में बहुत बड़ा मंदी आई थी, बहुत बड़ा रिसेशन आया था, ये ये ग्रेट डिप्रेशन की ओर जा रहा था, अमेरिका के सबसे बड़ा बैंक डूब गया था लेमन ब्रदर्स सब प्राइम क्राइसिस की वजह से, और दुनिया में हाहाकार मच गया था दोस्तों। भारत का सेंसेक्स जो आज की दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा शेयर बाजार है, वो दोस्तों इक्कीस हजार से बारह हजार पे आ गया था। उस समय इन्होंने जो जी ट्वेंटी समिट की थी, उस समय दो हज़ार नौ में लंदन में समिट हुई थी, तो इनके लीडरशिप में इस बहुत सारे रिफॉर्म्स हुए थे इस जी ट्वेंटी समिट में, जिसकी वजह से हम रिकवर कर पाए, इकोनॉमी में दुनिया रिकवर कर पाई, उसका क्रेडिट इनको जाता है। इसलिए डब्ल्यू एच ओ ने इतना बड़ा स्टेप उठाया है एक इंग्लैंड के पूर्व प्रधानमंत्री पर। दोस्तों हरियाणा में जल संरक्षण अभियान के सद्भावना राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Who was recently appointed as the Goodwill Ambassador of the Water Conservation Campaign in Haryana?
तो दोस्तों ये किसे बनाया गया? मानिका सेवकंद को बनाया गया। किसे बनाया गया दोस्तों? मानिका सेवकंद को बनाया गया। मानिका सेवकंद दोस्तों इस बार की फेमिना मिस ग्रैंड इंडिया थी मानिका सेवकंद। अच्छा, अगर देखा जाए कि मिस इंडिया कौन थी फिर, मिस इंडिया कौन थी, फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड कौन थी फिर? तो दोस्तों वो थी मानसा वाराणसी। मानसा वाराणसी का रा, किस राज्य की थी दोस्तों आप बताइए? मानसा वाराणसी किस स्टेट की थी? मानिका सेवकंद हरियाणा वाली चुनी गई थी मिस ग्रैंड इंडिया, क्योंकि ये रनर अप थी। मिस इंडिया कौन चुनी गई थी? मानसा वाराणसी चुनी गई थी। इसके पिछले साल कौन थी? मानुषी चिल्लर थी दोस्तों, ठीक है सर। इससे याद आया सर, मिस यूनिवर्स ट्वेंटी ट्वेंटी पूछा था, अच्छा मेक्सिको वाली। मानसा वाराणसी तेलंगाना की है। रामकृष्ण जी ने बिल्कुल सही जवाब दिया, वैभव ने भी बिल्कुल सही जवाब दिया है, तेलंगाना की है। बाबूजी ने भी बता दिया भैया मानसा वाराणसी के बारे में, क्या बात है दोस्तों। अब हम लोग यहां से क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे कल का ताबड़तोड़ तरीके से, ठीक है। कल का रिवीजन करेंगे रैपिड फायर, अगर डिटेल में पढ़ना है कल वाला पढ़ लेना। रैपिड फायर, पंजाब के नए मुख्यमंत्री कौन? चरणजीत सिंह चन्नी। चरणजीत सिंह चन्नी पंजाब के नए मुख्यमंत्री। पंजाब के राज्यपाल कौन? आ, आपके बनवारी लाल पुरोहित, चंडीगढ़ के भी हैं। चंडीगढ़ में सबसे बड़ा एयर प्यूरिफायर लगा है। Chandigarh station eat right certificate, Chandigarh Delhi expressway दोस्तों electric vehicle national highway Bharat का पहला। दोस्तों यहां पर कैप्टन अमरिंदर सिंह ने इस्तीफा दे दिया है। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन दो हज़ार एक में आई थी, आठ सदस्य हुआ करते थे, बीजिंग में हेडक्वार्टर था। एस सी ओ का जो युद्धाभ्यास हो रहा है वो हो रहा है रशिया में। और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो इस बार की मीटिंग हो रही है, जो इस बार की मीटिंग हो रही तजाकिस्तान के दुशानबे में हो रही है। दोस्तों आठ कंट्री मेंबर थे इसमें, अब नौवां कंट्री ईरान जुड़ गया है, नौवां कंट्री ईरान जुड़ गया, ईरान तेहरान तोमान। दोस्तों इसने अपनी करेंसी रियाल से तोमान कर ली है। ईरान में दोस्तों अभी नए नए प्रधानमंत्री बने हैं, कौन कौन बना है? नए नए प्रधानमंत्री बने हैं ईरान, क्योंकि डिस्प्यूटेड कंट्री है जहां के चीफ लोगों को ही अमेरिका मरवा देता है। तो दोस्तों ये जो है अब इसके जो है ईरान के नए प्रधानमंत्री कौन बने? रईसी। तो दोस्तों याद रखिएगा रईसी के बारे में अभी पूछ भी लिया था एग्जाम में। ओके, तो दोस्तों एक तरीके से अभी जो एस बी आई का अप्रेंटिस एग्जाम हुआ वो आपका एक तरीके से सेमीफाइनल हो गया। आपको पता चल गया कि आपको कैसे जो है तैयारी करनी है, क्या क्या पैटर्न रहने वाला है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों। फेसबुक इंडिया ने किसे डायरेक्टर ऑफ पब्लिक पॉलिसी बनाने की घोषणा की है? तो फेसबुक ने दोस्तों यहाँ पे राजीव अग्रवाल को डायरेक्टर ऑफ पब्लिक पॉलिसी बनाया। स्फूर्ति प्रिया को इन्होंने ग्रीवियंस ऑफिसर बनाया। मार्क जुकरबर्ग इसके हेड है दोस्तों, और मेलो पार्क कैलिफोर्निया में हेडक्वार्टर है। फेसबुक ने स्मॉल बिजनेस लोन इनिशिएटिव यहाँ पे शुरू किया है इंडीफाई के साथ मिल करके, ठीक है। और आ, कहा जाए तो आ, फेसबुक की अपनी एक वर्चुअल करेंसी भी है जिसे डीएम या लिब्रा के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। दोस्तों भारतीय राइफल संघ के अध्यक्ष कौन बन गए? भारतीय राइफल संघ के अध्यक्ष रनिंदर सिंह बन गए। कौन बन गए? रनिंदर सिंह बन गए, ठीक है। अच्छा बताइए कि आ, क्या कहते हैं, अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन बन गए हैं? अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन बन गए हैं? वो भी सरदार जी हैं। भारत के सत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बन गए? भारत के सत्तरवें ग्रैंड मास्टर राजा ऋत्विक है। राजा ऋत्विक है, राजा दोनों के नाम है, सिक्सटी नाइन्थ वाला भी राजा ही है, ये वारंगल के हैं, तेलंगाना के हैं दोस्तों। सिक्सटी नाइन्थ वाले जो है वो हर्षित राजा है, हर्षित राजा, ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों पहले ग्रैंड मास्टर कौन थे? चेस से रिलेटेड है, चेस की खोज भारत में ही हुई थी, विश्वनाथन आनंद। माइंड मास्टर नाम से इन्होंने बुक लिखी है विश्वनाथन आनंद जी ने, ठीक है। और ये भारत के पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार विजेता। ये क्यों मैं पूछ रहा हूँ, बार बार पूछ रहा एग्जाम में, इसलिए मैं भी बार बार बता रहा हूँ। पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार विजेता विश्वनाथन आनंद है, क्योंकि खेल रत्न पुरस्कार के साथ छेड़छाड़ की गई। क्या छेड़छाड़ की गई है? राजीव गांधी जी का नाम हटा करके नाम रख दिया गया मेजर ध्यानचंद जी का, जिनका उनतीस अगस्त को हम लोग जन्म दिवस पर नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं, फिट इंडिया अभियान चलाते हैं। मेजर ध्यानचंद झांसी के हैं, मेजर ध्यानचंद स्टेडियम न्यू दिल्ली में है। तो दोस्तों ये सारी चीजें राजीव गांधी जी के नाम से असम के एक नेशनल पार्क का भी नाम हटा दिया गया, ओरांग नेशनल पार्क में राजीव गांधी जी का नाम था, हटा दिया गया। लेकिन वहीं महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे सरकार कांग्रेस समर्थित है, इसलिए उन्होंने राजीव गांधी जी के नाम से I T पुरस्कार देना शुरू किया है और पुणे में एक साइंस सिटी बना दिया है राजीव गांधी जी के नाम से। इकबाल सिंह लालपुरा ये जो है अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं सरदार जी, ठीक है, क्लियर है। अड़सठ यहाँ पे बता रहे अर्जुन कल्याण है, राम जी बता रहे, रामकृष्ण जी अड़सठ अर्जुन कल्याण। दोस्तों कनेरू हम्पी महिलाओं में जो है ये ग्रैंड मास्टर हैं, चेस से रिलेटेड है, ये विजयवाड़ा की है, विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश की है, ओके। इनका भी राज्य पूछता है।
दोस्तों यहां पर एक सौ बारह पिछड़े जिलों को एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट कहा जाता है। कभी भी पूछ ले एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट कितने, एक सौ बारह। दोस्तों नीति आयोग के साथ किन्होंने टाई अप किया है छात्रों को मुफ्त शिक्षा देने के लिए? बाईजूस ने किया है। बाईजूस ने दोस्तों अमेरिका की भी कई कंपनियों को खरीदा है, एडटेक कंपनी को, यहाँ के आकाश इंस्टीट्यूट को, ग्रेडअप को, और दोस्तों बाईजूस इंडियन क्रिकेट टीम की स्पॉन्सर भी है। दोस्तों Hindu University of America Florida में है, अमेरिका में है। दोस्तों इन्होंने हिंदू अध्ययन में पी एच डी की उपाधि जो है अनुपम खेर साहब को दी है। अनुपम खेर साहब ने अभी दो बुक भी लिखी थी, the best our best day is today, lesson life taught me unknowingly. New York film festival में इन्हें हैप्पी बर्थडे मूवी के लिए दोस्तों बेस्ट एक्टर का अवार्ड भी मिला था। न्यूयॉर्क फिल्म फेस्टिवल में best short movie happy birthday चुनी भी गई थी। U K international film festival में तिलोत्तमा सोम को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला था राहगीर मूवी के लिए, राहगीर मूवी के लिए। और पायल कपाड़िया को मिला था दोस्तों कांस फिल्म फेस्टिवल में गोल्डन आई अवार्ड, उनकी जो है कि a night of knowing nothing के लिए, नाइट ऑफ नोविंग नथिंग के लिए। बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया। दोस्तों भारत का पहला क्रूज लाइनर लॉन्च किया गया I R C T C के द्वारा। I R C T C के द्वारा भारत का पहला प्राइवेट ट्रेन तेजस एक्सप्रेस भी चलाया गया था लखनऊ से दिल्ली की ओर। दोस्तों कॉर्डेलिया क्रूज के साथ इन्होंने I R C T C ने टाई अप किया। I R C T C की वेबसाइट पे ही जाके आप रेलवे का टिकट बुक करते हैं। और I R C T C में जो चैट बोट है उसका नाम है आस्क दिशा। क्या नाम है? आस्क दिशा। कॉर्डेलिया क्रूज का संचालन Waterway Leisure Tourism Private Limited करती है। इस करार के तहत कॉर्डेलिया क्रूज भारत में पहले स्वदेशी लग्जरी क्रूज लाइन का प्रमोशन और मार्केटिंग करेगी। ओके दोस्तों, किस राज्य के, यानी यहां पे राजस्थान राज्य ने बाल विवाह के रजिस्ट्रेशन की अनुमति के लिए एक विधेयक लाया है। कानून बन जाएगा तो बाल विवाह यहाँ पे बाल विवाह यहाँ पे वैलिड हो जाएगा। भाई साहब क्या कर रहे हैं, किस दुनिया में जा रहे हैं? Inquiry number one three nine, railway board के अध्यक्ष, रेलवे बोर्ड के सी ई ओ सुनीत शर्मा, रेलवे बोर्ड के सी ई ओ सुनीत शर्मा। किस दिशा में जा रहा है राजस्थान? रेगिस्तान के गर्त में जा रहा है। उस बच्ची की क्या दशा करने वाले हैं ये लोग, मतलब तालिबान राजस्थान, तालिबान इन राजस्थान। दोस्तों किस राज्य सरकार ने छिंदवाड़ा यूनिवर्सिटी का नाम बदल के राजा शंकर शाह विश्वविद्यालय कर दिया है? इन्होंने मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान मामा है, मंगू भाई पटेल गवर्नर है, इन्होंने कर दिया।
मध्य प्रदेश टाइगर स्टेट है, पांच सौ छब्बीस टाइगर है दोस्तों वहां पे। और हम लोग उनतीस जुलाई को टाइगर डे मनाते हैं, दस अगस्त को लॉयन डे मनाते हैं, एलिफेंट डे दोस्तों हम लोग बारह अगस्त को मनाते हैं। क्लियर है? तो दोस्तों यहां पर अगर देखा जाए तो राजा महेंद्र सिंह जी के नाम पे एयर विश्वविद्यालय कहां बन रहा है? वो अलीगढ़ में बन रहा है। अलीगढ़ में डिफेंस कॉरिडोर भी बन रहा है। डिफेंस एक्सपो दोस्तों जो है गुजरात में हो रहा है और डिफेंस एक्सपो में अफ्रीका से अफ्रीका के साथ वार्ता भी हमारी होती है हर दो साल पे। दोस्तों सीबीएसई सीबीएसई और इसरो ने मिलकर के स्पेस चैलेंज लॉन्च किया है। सीबीएसई यानी कि सीबीएसई बोर्ड आप लोग जानते हैं, पढ़ाई की होगी आप लोगों ने, इसके हेड है मनोज आहूजा सीबीएसई के। सीबीडीटी के हेड कौन है दोस्तों? सीबीडीटी के हेड कौन है? सीबीडीटी के हेड कौन है दोस्तों? और सीबीडीटी के हेड कौन है फटाफट बताइएगा, डायरेक्ट टैक्स वाले के। दोस्तों नॉर्वे शतरंज ओपन का खिताब किसने जीता है? ये जीता है जी डी गुकेश जी ने, डी गुकेश जी ने जीता है। ये भी चेस से रिलेटेड है दोस्तों। ये जब ग्रैंड मास्टर बने थे सबसे कम उम्र के थे। सीबीडीटी के जेबी महापात्रा अभी वापस से रीअपॉइंट हुए, इसलिए क्वेश्चन आ सकता है। सीबीआईसी के एम अजीत कुमार है। Very good very good very good, बहुत बढ़िया। दोस्तों महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? रेखा शर्मा। अल्पसंख्यक आयोग आयोग के इकबाल सिंह लालपुरा। और दोस्तों अगर देखा जाए कि अल्पसंख्यक आयोग हो गया, महिला आयोग हो गया, ह्यूमन राइट्स के कौन है? मानवाधिकार आयोग के हेड कौन है? अरुण मिश्रा जी हैं। और दोस्तों नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के हेड कौन है? नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के हेड कौन है? A K Goyal, justice A K Goyal, Adarsh Kumar Goyal. और दोस्तों नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल हो गया। एनसीएलएटी के भी नए नए हेड कौन बने? एम वेणुगोपाल। भारत का पहला बैड बैंक दोस्तों N A R C L, national asset reconstruction company limited, उसके हेड कौन बने हैं? पद्म नायर जी बने, पद्म नायर जी बने। ओके, क्लियर क्लियर है। रेखा शर्मा दोस्तों ये हैं आपकी महिला आयोग के अध्यक्ष, पीएनबी की नहीं है रोमियो, वो कोई और रेखा है, वो रेखा जैन वैन है शायद। रेखा मेनन जो है वो नैसकॉम की हेड है, रेखा मेनन नैसकॉम की हेड है। ओके क्लियर है। चलिए दोस्तों बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने रोड कंस्ट्रक्शन कंपनी की कमान पहली बार मेजर आईना एक महिला को दी है, रोड बनाने वाला काम। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन नहीं तो वहां पे शायद ऊपर रोड बनाया था बावन किलोमीटर का उमलिंगला पास में लद्दाख में।
ठीक है, चलो रेखा जैन, रेखा शर्मा, रेखा मेनन में आप कंफ्यूज होंगे, इसीलिए मैंने तीनों एक साथ बता दिए ताकि आप कंफ्यूज ना हो। जैन पी पीएनबी में है, मेनन नेस्कॉम में है और जो है शर्मा जो है वो महिला आयोग में। Menon NASSCOM, Menon NASSCOM, Menon NASSCOM, Menon NASSCOM, Menon NASSCOM, N N N N बहुत ज्यादा है, है ना। तो दोस्तों राष्ट्रीय स्तर पर पंद्रह सौ मीटर की दौड़ में नया रिकॉर्ड किसने बना दिया है? हरमिलन कौर बैस ने बना दिया। पंद्रह सौ मीटर मतलब हो गया आपका डेढ़ किलोमीटर, है ना। अब डेढ़ किलोमीटर इन्होंने चार मिनट पांच सेकंड उनतालीस माइक्रो सेकंड में पूरा करके दोस्तों इन्होंने नया नेशनल रिकॉर्ड बना दिया है। और ये वारंगल में जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में चल रहा है। अब भाई जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम हम लोग कहाँ कहाँ याद करें, इसीलिए तो नाम बदले जा रहे हैं। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम वहां भी है, दिल्ली में भी, वहां भी है, वहां भी है, भाई साहब कहाँ कहाँ याद रखें। हाँ, ये अभी महिला क्रिकेट की जो रैंकिंग आई उसमें मिथाली राज दोस्तों पहले नंबर पे है। मिथाली राज दस हजार रन बनाने वाली पहली महिला है भारत में। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया। पंजाब की हैं दोस्तों हरमिलन बैस। ऐसे ही रमेश बैस दोस्तों झारखंड के राज्यपाल बने हैं। फिनो पेमेंट बैंक के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने दोस्तों? फिनो पेमेंट बैंक के कालीन भैया बने। पंकज त्रिपाठी, ये दोस्तों बिहार खादी के भी ब्रांड एम्बेसडर बने थे। कालीन भैया को डाइवर्सिटी इन सिनेमा का अवार्ड भी मिल चुका है दोस्तों। कालीन भैया, फिनो पेमेंट बैंक दोस्तों, फिनो पेमेंट बैंक के सी ई ओ हैं ऋषि गुप्ता, महाराष्ट्र में हेडक्वार्टर है, मुंबई में। लेकिन दोस्तों यहीं पे फिना से अगर देखा जाए कि Jan small finance bank Bangalore, Ujjivan small finance bank Bangalore और fin care small finance bank Bangalore, ये तीनों स्मॉल फाइनेंस बैंक, जन जीवना फिना, जन जीवना फिना, ये तीनों स्मॉल बैंक हैं जो बेंगलोर में है। ये एक पेमेंट बैंक है, इसको उसमें मिक्स मत करिएगा, ये मुंबई में है। ठीक है, उस ट्रिक में ये फंस सकता है तो इसको मैं बता दे रहा हूं कि वो ट्रिक में इसको मत इंक्लूड करना, ये पेमेंट बैंक है। हम लोग ने जो ट्रिक बनाई है वो स्मॉल बैंक की बनाई है। ये मुंबई में, फिनो पेमेंट बैंक कहाँ है? मुंबई में। दोस्तों एन पी सी आई और किस ग्रुप का दस देशों के लिए यू पी आई क्यू आर आधारित समझौता हो गया दोस्तों। तो लिक्विड ग्रुप के साथ इन्होंने यू पी आई का समझौता किया, यू पी आई हमारा है और दोस्तों लिक्विड के साथ यहाँ पे दस बाजारों में U P I Q R code आधारित पेमेंट हो जाएगा, तो हमारा फंड ट्रांसफर आसानी से हो जाएगा। Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, Vietnam, Cambodia, Hong Kong, Taiwan, दक्षिण कोरिया और जापान के दस बाजारों में दोस्तों ये लिक्विड जो है कंपनी जो है ये हमें पहुंचा देगी। दोस्तों सिंगापुर से अभी हमारा यू पी आई का टाई अप हुआ है, सिंगापुर की कंपनी है पे नाउ। तो सिंगापुर हमारा सबसे बड़ा एफ डी आई का सोर्स है, सबसे बड़ा एफ डी आई का सोर्स है। ओके, क्लियर है, बहुत बढ़िया। दोस्तों National Payment Corporation of India के एम डी और सी ई ओ दिलीप आसबे हैं। और National Payment Corporation of India जो है, अगर देखा जाए तो National Payment Corporation of India R B I और आई बी ए की मदद से आई थी। आई बी ए के हेड है राज किरण राय जी, जो कि यू बी आई के भी हेड है। यू बी आई की स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में महात्मा गांधी ने की थी। मुंबई हेडक्वार्टर है, इसका भी हेडक्वार्टर मुंबई में ही है दोस्तों। दिलीप आसबे इसके हेड है। सन दो हज़ार आठ में आई थी। और जितने भी पेमेंट रिवॉल्यूशन है उसकी जनक यही है, चाहे यू पी आई हो, I am P S हो, चेक ट्रंकेशन सिस्टम हो, रुपे कार्ड हो, आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम हो, भारत बिल पेमेंट सिस्टम हो, नेशनल फाइनेंशियल स्विच हो, नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस हो, national electronic toll collection, FASTag, radio frequency identification, कुछ भी सोच लो दोस्तों, नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड हो, चाहे एन यू यू पी हो, सबकी then जो है एन पी सी आई है दोस्तों। तो एन पी सी आई एक अम्ब्रेला एंटिटी है दोस्तों जो पाँच सौ करोड़ में स्टार्ट हो सकती है और नई कंपनियों के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं। नई कंपनियों के लिए जो आवेदन लिए जा रहे हैं उसके हेड कौन है, उस कमेटी के हेड कौन है? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को। दोस्तों कैटली नाम की एक फिश है जिसे सिक्किम का जो है राजकीय फिश बनाया गया है, राजकीय फिश बनाया गया है दोस्तों। ऐसे ही स्नो लेपर्ड को स्नो लेपर्ड को आपका लद्दाख का राजकीय पशु बनाया गया है, लद्दाख का। ओके, क्लियर है, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। सिक्किम दोस्तों भारत का सबसे कम पॉपुलेशन वाला स्टेट है, भारत का पहला बायो फार्मिंग स्टेट है, सबसे हाईएस्ट बुद्धिस्ट परसेंटेज वाला स्टेट है, वन फैमिली वन जॉब यहाँ पे चलती है। इनके पूर्व मुख्यमंत्री पवन सिंह चामलिंग के नाम पे हाईएस्ट समय तक रहने का रिकॉर्ड है, मुख्यमंत्री बने रहने का रिकॉर्ड आज भी कायम है, ठीक है। तो दोस्तों ये है सिक्किम, जहां पे कंचनजंगा हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत चोटी जो हमारे यहाँ पर है भारत में, है ना, भारत में जहां पे आप जा सकते हैं। Kanchenjunga mixed world heritage site है, चालीस वर्ल्ड हेरिटेज साइट है यूनेस्को की, जिसमें सिक्किम का कंचनजंगा एकमात्र मिक्स्ड है। देखो एक होता है कृत्रिम, एक होता है प्राकृतिक, ये मिक्स्ड है कंचनजंगा, कंचनजंगा मिक्स्ड है दोस्तों, ठीक है। तो सिक्किम में जो है कि आपके जो गंगा प्रसाद जी गंगटोक में क्या है, राज्यपाल है, गवर्नर है। प्रगति मोबाइल ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है दोस्तों? तो third strongest tenth valuable company L I C के द्वारा लॉन्च किया गया है, जिसके I P O आने वाला है और इसके I P O में टेन मर्चेंट बैंक्स इंक्लूड किए जा रहे हैं। एक सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को एल आई सी आई थी, मुंबई हेडक्वार्टर है। चेयरमैन को अब सी ई ओ बुलाया जाएगा क्योंकि I P O आने वाला है, तो अब स्टैंडर्ड वो रहेगा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, तो अब ट्रांसपेरेंसी और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड फॉलो करना पड़ेगा एल आई सी को।
दोस्तों? तो सी ई ओ कहलाया जाएगा, लेकिन अभी तो चेयरमैन ही है एम आर कुमार, और एम डी है मिनी आई पे। L I C third strongest है दुनिया की ब्रांड और टेंथ वैल्यूएबल ब्रांड है। एल आई सी के I P O यानी इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग आने वाला है, शेयर मार्केट में आने वाला। टेन मर्चेंट बैंक्स इसके लिए अपॉइंट किए गए। एल आई सी के डेवलपमेंट ऑफिसर्स के लिए ये प्रगति मोबाइल ऐप लाया गया है। डेवलपमेंट ऑफिसर्स जो है एजेंट्स को रिक्रूट करते हैं और एजेंट्स को रिक्रूट करते हैं और एजेंट्स कस्टमर से पॉलिसी लाता है। एजेंट्स के लिए दोस्तों आनंद नाम से ऐप लाया गया है, आनंद नाम से आत्मनिर्भर agents new business digital application, agent के लिए आनंद ऐप है। डेवलपमेंट ऑफिसर ये देख पाएंगे कि एजेंट कौन कौन सा कितना काम कर रहा है, मेरा एजेंट की कौन कौन सी पॉलिसी हो गई, कौन कौन सी पॉलिसी लटकी हुई है, पूरा ट्रैक और मॉनिटर कर सकता है। डेवलपमेंट ऑफिसर की भी वैकेंसी आती है जो आप लोग एग्जाम देते हो दोस्तों एल आई सी का। ओके, वो सैलरी वाला होता है, एजेंट कमीशन वाला होता है। दोस्तों लॉन्च व्हीकल्स यानी कि रॉकेट्स के डेवलपमेंट के लिए इसरो के सुविधाओं को एक्सेस करने के लिए अंतरिक्ष विभाग ने किसे जो है अनुमति दे दी है दोस्तों? तो ये दे दी है अग्निकुल कंपनी को, अग्निकुल कंपनी को दे दी है दोस्तों। अग्निकुल कंपनी ने आपका अग्निबाण जो है बनाया था रॉकेट। आप एक बात बताइए कि रमन रॉकेट कौन बनाया था? रमन, रमन क्लियर है? आई डी बी आई बैंक के साथ Shagun credit card, very good very good. I D B I bank L I C की ही बैंक है दोस्तों, ये बात याद रखिएगा। आई डी बी आई बैंक को एल आई सी ने खरीद लिया, अब वो प्राइवेट बैंक है। अग्निकुल चेन्नई की है दोस्तों। और एक और कंपनी के साथ इसरो ने जो है कि एक्सेस दिया है, उस कंपनी का नाम है sky root. Sky root aerospace जो है दोस्तों ये जो है हैदराबाद की है। अब ये स्पेस एक्स और नासा के टाई अप को देखते हुए भारत सरकार ने कदम उठाया है कि हम अपनी प्राइवेट स्पेस स्टार्टअप कंपनियों को अपने लॉन्च व्हीकल एक्सेस करने का मौका देंगे ताकि वो अपने रॉकेट को लॉन्च कर सके, ताकि वो अपने रॉकेट को क्या कर सके, लॉन्च कर सके। ठीक है, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। देखिए यहाँ पर वैभव बता रहे हैं कि सर हैदराबाद के स्काई रूट ने रमन रमन रॉकेट और कलाम रॉकेट को लॉन्च किया था। दोस्तों इसरो ने गगनयान मिशन के लिए विकास इंजन का भी परीक्षण किया है और दोस्तों गगनयान मिशन में व्योम मित्र रोबोट भी जा रहा है। रशिया भी हमारे चार एस्ट्रोनॉट को तैयार कर रहा है, तीन जाएंगे उसमें से।
पवन कुमार चंदाना इसके हेड है, वेरी गुड दोस्तों, बहुत बढ़िया। इस अभी स्पेस एक्स के जो है रॉकेट को कैनेडी स्पेस सेंटर नासा ने भेजा। इंस्पिरेशन फोर चार अंतरिक्ष यात्रियों को भेजा गया। इंस्पिरेशन फोर किस कैप्सूल से भेजा गया, किस कैप्सूल में वो तीन दिन तक अंतरिक्ष में रहकर आए हैं दोस्तों बताइएगा। इसरो का रीजनल सेंटर दोस्तों अगर देखा जाए आई I T B H U में है। इसरो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को आई थी, बेंगलुरु हेडक्वार्टर है। पहले हेड विक्रम साराभाई, दूसरे हेड डॉक्टर सतीश धवन। विक्रम भाई Vikram Sarabhai space centre Thiruvananthapuram, Satish Dhawan space centre Sriharikota Andhra Pradesh. ISRO का एक और लॉन्च कोड बन रहा है, लॉन्च पैड बन रहा है, वो तमिलनाडु के तुथुकोडी में बन रहा है, तमिलनाडु के तुथुकोडी में बन रहा है दोस्तों, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। इसरो ने अभी दोस्तों सी बी एस ई के साथ टाई अप करके स्पेस चैलेंज जो है प्रोग्राम शुरू किया है। ड्रैगन कैप्सूल का नाम है, वेरी गुड, ड्रैगन कैप्सूल का नाम है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों यहां पर देखा जाए चौथी बार राजभाषा कीर्ति पुरस्कार किसने जीता है, तो पी एन बी ने चौथी बार राजभाषा कीर्ति पुरस्कार जीता है। पी एन बी दोस्तों अठारह सौ चौरानवे में लाहौर से जन्म हुआ था दोस्तों। इसके मालिक थे लाला लाजपत राय। ये पहला बैंक है भारत का जिसका मालिक इंडियन था। इसके पहले कोई भी इंडियन कैपिटल से बैंक नहीं शुरू हुई थी। पी एन बी का अब हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। Name you can bank upon, name you can bank upon इसकी टैगलाइन है। Friend you can bank upon Vijaya bank की थी, विजया बैंक अब खत्म हो गया, तो name you can bank upon इसकी टैगलाइन है जो कि अभी एग्जाम में पूछा था, ठीक है। पी एन बी ने लेंस को लॉन्च किया है, पी एन बी का सर्विस कार्ड है, बहुत बढ़िया। दोस्तों अगर बात करें कि राजभाषा कीर्ति पुरस्कार चौदह सितंबर को हिंदी दिवस के समय हिंदी को जो लोग महत्व देते हैं उन ऑर्गेनाइजेशन को ये कीर्ति पुरस्कार दिया जाता है, उनको दिया जाता है दोस्तों। तो अगर देखा जाए तो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड को पहला अवार्ड मिला है आपको ऑर्गेनाइजेशंस में। दामोदर घाटी निगम कोलकाता को पहला अवार्ड मिला है ग क्षेत्र की ऑर्गेनाइजेशंस में। सरकारी बैंकों में आठ सौ से कम कार्मिकों वाले संस्थान में यूको बैंक को पहला स्थान मिला है और पी एन बी को मिला है दोस्तों पहला स्थान आठ सौ से अधिक कार्मिकों वाले में। आठ सौ से अधिक कार्मिक वाले इंप्लॉय वाले ऑर्गेनाइजेशन में पी एन बी को मिला। पहले पे पी एन बी, सेकंड पे एस बी आई और तीसरे पे यू बी आई। आठ सौ से कम वाले में पहले पे UCO bank Kolkata, bank of Maharashtra Pune दूसरे पे और इंडियन ओवरसीज बैंक तीसरे पे जो कि चेन्नई में है।
दोस्तों अगर मंत्रालय विभागों में देखा जाए तो पहला संसदीय कार्य मंत्रालय को पहला स्थान मिला है। C controller and auditor general को तीन सौ या उससे अधिक कार्मिकों वाले मंत्रालय में दोस्तों पहला स्थान मिला है। सरकारी कंपनी में देखा जाए पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन को पहला स्थान। पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन बहुत ज्यादा प्रॉफिट करते हुए भारत की ग्यारहवीं महारत्न कंपनी भी बन गई है। पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन ग्यारहवीं महारत्न कंपनी बन गई है, बहुत तगड़ा प्रॉफिट करते पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन बिजली कंपनियों को फाइनेंस प्रोवाइड करती है। ओके, क्लियर है। वहीं पे दोस्तों अगर ख क्षेत्र के सरकारी कंपनियों में देखा जाए तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम को पहला स्थान मिला है। हिंदुस्तान पेट्रोलियम ने अभी हैप्पी स्टोर शुरू किया था, हैप्पी स्टोर। भारत पेट्रोलियम ने फ्यूल कार्ट, घर घर होम डिलीवरी जो है पेट्रोल पंप को लेकर के dispenser petrol pump north east state में शुरू किया है बी पी सी एल ने। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने दोस्तों मथुरा में हाइड्रोजन प्लांट लगाया है, ठीक है। तो भारत की अगर देखा जाए रेवेन्यू वाइज कंपनियां तो पहले पे रिलायंस है, दूसरे पे एस बी आई है जो सरकारी है, रिलायंस प्राइवेट, और तीसरे पे इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन और चौथे पे ओ एन जी सी है। रेवेन्यू वाइज ये टॉप फोर कंपनियां हैं दोस्तों, यानी पेट्रोल वाली कंपनियां हमें बहुत फायदा देती हैं। म्यूचुअल फंड को गिरवी रख के लोन देने की योजना शुरू की है टाटा कैपिटल ने। टाटा कैपिटल ने दोस्तों ये योजना शुरू की है। ओके दोस्तों, पैंतालीसवीं G S T council, G S T council का जो हेडक्वार्टर है वो तो दोस्तों आपका न्यू दिल्ली में है, लेकिन इस बार लखनऊ में चुनाव है यू पी में, तो लखनऊ में ही दोस्तों पैंतालीसवीं जी एस टी काउंसिल की मीटिंग हुई है, जिसमें जीवन रक्षक कैंसर वाली दवाओं की जी एस टी अठारह परसेंट से घटा के पांच परसेंट कर दी गई है। जी एस टी काउंसिल में दोस्तों तैंतीस मेंबर होते हैं, जिसमें दो केंद्र से आते हैं वित्त मंत्री, तीन यूनियन टेरिटरी से आते हैं वित्त मंत्री, पुडुचेरी, दिल्ली और जम्मू कश्मीर में विधानसभाएं हैं, और कुछ तो भंग है इसलिए कितने होते हैं ये तो याद रखिए। और अट्ठाईस आपके स्टेट से फाइनेंस मिनिस्टर आते हैं, जो वोटिंग से यहाँ फैसले लिए जाते हैं, इसके फैसले बजट में नहीं होते। तो दोस्तों जी एस टी एक जुलाई को आई थी, एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को चालीस तरीके के कर और उपकर को खत्म करके। लखनऊ की बात करें दोस्तों, चुनाव है तो रामनाथ कोविंद जी बहुत बार आ रहे हैं यहाँ पे। रामनाथ कोविंद जी ने यहाँ पे डॉक्टर अंबेडकर सांस्कृतिक केंद्र की आधारशिला रखी लखनऊ में। दोस्तों लॉ यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखी प्रयागराज में। रामायण सम्मेलन की शुरुआत करी अयोध्या के लिए, और दोस्तों वहीं पर आरोग्य यूनिवर्सिटी की शुरुआत करी गोरखपुर में। आरोग्य यूनिवर्सिटी की शुरुआत करी गोरखपुर में। I am fine, I am fine Ramakrishna ji, I am fine. बस मेरा नेट फाइन नहीं चल रहा था कल, और सुबह तो फिर भी चल जाता है, दिन में तो एकदम परेशान कर दे रहा है, मैं क्या बताऊं दोस्तों।
दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा स्टॉक मार्केट हमारा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया है, जिसमें हमारे जो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड सभी कंपनियों का मार्केट कैपिटलाइजेशन दो सौ साठ लाख करोड़ रुपए के पार पहुंच गया है दोस्तों। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है, अठारह सौ पचहत्तर में आया था दोस्तों। और दुनिया का सबसे पुराना stock exchange Amsterdam stock exchange है। इनको जो है कि रेगुलेट करता है सेबी। सेबी रेगुलेट करता है Securities Exchange Board of India share market को, जिसके हेड है अजय त्यागी। सेबी नरसिम्हन कमेटी के ही रिकमेंडेशन पर आई थी दोस्तों, नाइनटीन एटी एट में आई थी। नाइनटीन नाइंटी टू में इसको संवैधानिक अधिकार मिले। बारह अप्रैल को इसका जन्म हुआ था, जिस दिन मेरा भी जन्म हुआ था दोस्तों। भारत और नेपाल ने सूर्य किरण एक्सरसाइज शुरू की है आपकी उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में, ठीक है, क्लियर है, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में। नेपाल ने हमारे जनरल मनोज मुकुंद नरवणे को वो भी दिया था, मानद उपाधि भी दी थी दोस्तों। नेपाल ने हमारे साथ टाई अप भी किया है कि भाई पोर्ट हमारा यूज करेगा। नेपाल में विद्या देवी भंडारी जो है आपकी राष्ट्रपति हैं और शेर बहादुर देउबा नए नए प्रधानमंत्री बने। शेर बहादुर देउबा, काठमांडू यहाँ की राजधानी, रुपया करेंसी है दोस्तों। सार्क का मुख्यालय यहीं पे है नेपाल में, South Asian Association for Regional Cooperation. PAN M B B S से याद रखते हैं दोस्तों, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया, नेपाल और आठ देश कंट्री है, मालदीव, बांग्लादेश, भूटान और श्रीलंका, ठीक है। फीफा रैंकिंग में दोस्तों कौन सा देश टॉप पे था? बेल्जियम टॉप पे था। फीफा में इंडिया की रैंकिंग कितनी है दोस्तों? इंडिया की रैंकिंग एक सौ सातवीं है, एक सौ सातवीं रैंकिंग इंडिया की है दोस्तों। फीफा का हेडक्वार्टर ज्यूरिख में है। बेल्जियम पहले पे, फ्रांस दूसरे पे, ब्राजील तीसरे पे, इंग्लैंड बहुत अच्छा पॉइंट गेन करते हुए यहाँ पे चौथे पे पहुंच गया है। फीफा के जो है हेड है दोस्तों जियानो इन्फेंटिनो है, जियानो इन्फेंटिनो है, ओके क्लियर है। इंग्लैंड नहीं है वैभव, यहाँ पे तीसरी पोजीशन पे ब्राजील है। Belgium France Brazil, Belgium France Brazil, ठीक है। किस राज्य के सीराखोंग चिली और तामेंगलोंग ऑरेंजेस को जी I tag मिल गया है? तो दोस्तों यहाँ पे मणिपुर के सीराखोंग चिली और तामेंगलोंग ऑरेंज को जी I tag मिला है। मणिपुर में दोस्तों साइखोम मीराबाई चानू को ए एस पी बनाया गया है और मीराबाई चानू को एमवे का भी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। एमवे और एडिडास के स्टेन प्ले का भी ब्रांड एम्बेसडर उन्हें बनाया गया है। अच्छा, ये अपडेटेड नहीं है। ओके, इंग्लैंड तीसरे पे है। अच्छा, हो सकता है ये फोटो पुरानी लगी हो फिर। ओके ओके, ये ये भी अच्छी बात आपने बताई, क्योंकि ये तो हमने सुना था कि इंग्लैंड बहुत तेजी से ऊपर आया है, तो इंग्लैंड हो सकता है थर्ड पोजीशन पे। Okay sir, chit fund companies को कौन रेगुलेट करता है? चीट फंड कंपनीज को स्टेट गवर्नमेंट रेगुलेट करती है। मणिपुर में केबुल लामजाओ है जो दुनिया का सबसे इकलौता जो है फ्लोटिंग नेशनल पार्क है। बहुत बढ़िया। मणिपुर के जो है गवर्नर है ला गणेशन, वेरी गुड। मणिपुर के एन बीरेन सिंह मुख्यमंत्री भी हैं, वेरी गुड। ला गणेशन याद रखिएगा मणिपुर वाले। और मिजोरम के कौन है? मिजोरम के अरुणाचल प्रदेश वाले हैं बी डी मिश्रा। हरिबाबू खमपति आए और फिर जो है चले भी गए। ठीक है, नहीं सूट किया होगा। संयुक्त राष्ट्र द्वारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का एडवोकेट किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों? कैलाश सत्यार्थी जी को यहां पर यूनाइटेड नेशन द्वारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का एडवोकेट नियुक्त किया गया। Very very important, very very important. Kailash Satyarthi ji को कब नोबेल पीस प्राइज मिला था? मलाला यूसुफजई के साथ। बचपन बचाओ आंदोलन एक सौ कम से कम अस्सी देशों में ये चलाते हैं। कैलाश सत्यार्थी एम पी के हैं, आई I T engineer रहे हैं और अपना नौकरी छोड़ के दोस्तों ये जो है बच्चों को बचाने का, चाइल्ड लेबर से बाहर निकालने का काम करने लगे। दोस्तों कोटक महिंद्रा बैंक ने I S I I S C Bangalore के साथ टाई अप करके उसके कैंपस में एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग सेंटर लगाया है। Kotak Mahindra bank Mumbai headquarter, और कोटक महिंद्रा बैंक के हेड हैं उदय कोटक। कौन है? उदय कोटक, जो एशिया के सबसे अमीर बैंकर हैं। वर्ल्ड बम्बू डे दोस्तों कब मनाया जाता है? वर्ल्ड बम्बू डे मनाया जाता है अट्ठारह सितंबर को। बम्बू को ट्री की कैटेगरी में से हटा करके ग्रास की कैटेगरी में रख दिया गया है। Bamboo oasis on land in droughts mission शुरू किया गया उदयपुर में बी एस एफ और नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। बी एस एफ के हेड पंकज सिंह हैं, जिनके पिताजी भी तीस साल पहले प्रशांत सिंह भी बी एस एफ के हेड रह चुके हैं। I T B P के हेड संजय अरोड़ा हैं और B P I D bureau of police research and development के बालाजी श्रीवास्तव। ये तीनों लोग का रिक्रूटमेंट एक ही दिन हुआ था। ठीक है, क्लियर है। बम्बू से क्वेश्चन आएगा, बोल्ड्स का फुल फॉर्म आएगा, बोल्ड कहां से शुरू हुआ, उदयपुर से, ये क्वेश्चन आएगा। बोल्ड बी एस एफ और नरेंद्र मोदी जी ने शुरू हुआ आएगा। दोस्तों bamboo oasis on land in drought इसका फुल फॉर्म है, याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा, आएगा। ठीक है, रेड पांडा डे भी मनाया जाता है अठारह तारीख को, वेरी गुड।
बहुत बढ़िया दोस्तों, तो thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद। ताबड़तोड़ तरीके से जितने भी इंपॉर्टेंट Current affairs थे हम लोग ने दो तीन दिन के सब आज वापस से रिवाइज कर लिए दोस्तों, तो हम लोगों का एक अच्छा रिवीजन भी हो गया, मजा आ गया। ग्यारह बजे मिलते हैं दोस्तों ऐप पर best two hundred six month current affair की अगली क्लास में, जहां पे हम लोग वृहद चर्चा करते हैं, क्विज बाय पोल करते हैं, आपस में डाउट्स क्लियर करते हैं, इंटरेक्टिव क्लास होती है। ऐप पर आप भी आ सकते हैं। बैंक, एस एस सी, रेलवे सबके लिए वो शो है। ग्यारह बजे ऐप पर मुझे फॉलो करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो मजा आ गया, बहुत सारी जानकारी, बहुत सारी चीजें हम लोगों ने आज शेयर करी, मजा आ गया, बहुत बढ़िया। Thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद। खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और व्यस्त रहिए। Bye bye, take care.